अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि एक नई अपडेट सऊदी के मस्जिद के custodian king Salman bin Abdul Aziz की तरफ से दिया गया है, जहां पर पासपोर्ट विभाग को एक आदेश दिया गया है जो भी विदेश में फंसे लोग हैं उनका रेजिडेंसी और जो एग्जिट वीज़ा है उसको बढ़ाने को लेकर। तो यह एक बहुत ही अच्छी अपडेट है। सऊदी के शाही निर्देश के अनुसार एक जो है अपडेट दिया गया है, यानी यह अपडेट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, चाहे आप छुट्टी पर जा चुके हो या सऊदी अरब से छुट्टी पर जाना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पर एक नई अपडेट के अनुसार जो नई अपडेट दी गई है उसके अनुसार एक ज़रूरी अपडेट है। हम इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे और जो भी रिलेटेड अपडेट हो अपडेट इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, इस वीडियो को आपको देखना बेहद ज़रूरी है अगर आप सफ़र कर चुके हो, क्योंकि यह अपडेट सऊदी के पासपोर्ट विभाग की तरफ से जारी किया गया है और किंग सलमान की तरफ से जारी किया गया है। पासपोर्ट विभाग का कहना है कि अगर आप विदेशी हो तो आपका जो निवास है और निकास वीजा है वो यहाँ पर बढ़ाया जाएगा, लेकिन यहाँ पर कुछ शर्त भी लगाई गई है। मतलब जहाँ से कोरोना महामारी के कारण देश में प्रतिबंध लगा दिया गया है, मतलब जिन देशों के लिए प्रतिबंध लगाया गया है सिर्फ उनको ही अभी एक तरह से फ़ायदा मिलने वाला है। और यह विस्तार उन प्रवासियों के लिए होगा जो अपवाद है, मतलब जो कंट्री पर यहाँ पर एक तरह से प्रतिबंध है, जिन्होंने देश छोड़ने से पहले कोरोना वायरस की वैक्सीन ली है, उन पर यह नियम लागू नहीं किया जाता है। दोस्तों, आगे सऊदी के पासपोर्ट विभाग की तरफ से कहा गया है कि सिर्फ उनका वीजा बढ़ाया जाएगा जिन्होंने विदेश मंत्रालय से वीजा प्राप्त किया है। लेकिन हम आपको बता दें कि यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो कोरोना वायरस के कारण देश में प्रतिबंध लगाया गया है वो इसका फायदा ले सकते हैं। इसके साथ हम आपको बता दें कि कोरोना का नकारात्मक प्रभाव देश पर ना पड़े, इसलिए सऊदी गवर्नमेंट ने यह कदम उठाया है। इसके साथ हम आपको बता दें कि यह कार्य स्वचालित रूप से किया जाएगा और 31 मार्च 2022 तक यह अपडेट दिया गया है इकामा और वीजा बढ़ाने को लेकर। तो यह एक बहुत ही अच्छी अपडेट है। बाकी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें।